माली अत्यंत पुरुषार्थ करके वह एक बीज धरती में आरोपित करता है, उसकी देखरेख करता है और जब वह बीज विराट वृक्ष बन जाता है तब उसके मीठे फल अनेक लोगों को प्राप्त होते हैं। संदेश स्पष्ट है, परिश्रम सिर्फ एक माली करता है, लेकिन उस परिश्रम का फल अनेक लोगों को मिलता है। जिन शासन के ऐसे ही एक माली है, पद्मभूषण साधर्मिक वत्सल सरस्वतीलब्धप्रसाद पूज्यपाद आचार्य देव श्रीमद विजय रत्नसुंदर सूरीश्वर जी महाराज साहब।
ज्ञान की बारिश से आया सबको भिगोने।
ये एक ऐसे माली है जिन्होंने एक दो नहीं 385 से अधिक पुस्तक रूपी बीज जिन शासन की धरती में आरोपित किए हैं और आज इस परिश्रम का फल हजारों लाखों लोगों के जीवन में प्रत्यक्ष रूप से दिखाई दे रहे हैं। इन पुस्तक रूपी वृक्ष ने जिन शासन के बगीचे को हरा भरा कर दिया है, लोगों को प्रसन्नता का प्राणवायु प्रदान किया है, सबको समाधि की छाया दी है, लोगों के जीवन से डिप्रेशन और अग्रेशन की विषैली वायु को दूर किया है, रिश्तों में मधुरता के फल अर्पण किए हैं, हृदय में भावनाओं के फूल खिलाए हैं। इस साहित्य उद्यान के एक नवीन और श्रेष्ठ वृक्ष यानी पूज्य गुरुदेव श्री का नया सर्जन अनहद है जिसकी सरहद प्रेम तत्व को केंद्र स्थान में रखकर लिखी गई यह पुस्तक मानो एक उपनिषद से कम नहीं है। आत्मा को परमात्मा बनाने वाले तीर्थंकर नाम कर्म का उपहार देने वाले, हम वास्तव में जीवित है ऐसा एहसास कराने वाले। प्रेम तत्व के चिन्ह क्या है, उसका स्वरूप क्या है, प्रेम जब हमारे हृदय में जन्म लेता है तब उसके किन फलों का हमें अनुभव होता है, इसका अद्भुत विवेचन पूज्य गुरुदेव श्री ने इस पुस्तक में आलेखित किया है। एक बार हाथ में उठा लीजिए यह पुस्तक और फिर देखिए कि हमारा रोम रोम कैसे प्रेममय बनता है।
जन जन को ये मिलाने, कृतज्ञ हमें बनाने, पत्थर को मोम बनाने आया है। आया रत्न सुंदर सुरेश्वर जी।